दोस्तों, आज हम लोग सीखेंगे Google पे वर्क स्पेस कैसे बनाते हैं बाय वेरीफाइंग डोमेन और अपने बिजनेस के लिए ईमेल आईडीज कैसे क्रिएट करते हैं बाय एक्टिवेटिंग Gmail. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीप और आपका स्वागत है मेरे चैनल Techno Puraan में। टेक वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, आज का टॉपिक शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि मैंने डोमेन जो कि technopuraan डॉट इन है और होस्टिंग दोनों पहले से ही खरीद के रखा है और दोनों मैंने अलग-अलग जगह से खरीदा है। तो सबसे पहले हम Google पे सर्च करते हैं Google business email ID और चलते हैं ये साइट पे, अ, जो कि workspace dot Google dot co dot in है। आप देख सकते हैं यहाँ आपको फ्री में 14 डेज का फ्री ट्रायल मिल जाएगा। मेरा जो डोमेन है वो है W W dot technopuraan dot in. तो आप देख सकते हैं कि मेरा जो वेबसाइट है वो लाइव है। अब हम मेरे जो वेबसाइट है उसके कंट्रोल पैनल में चलते हैं। यहाँ मैंने यूजर आईडी और पासवर्ड दिया and I log in to my domain cPanel. अब मैं चेक करता हूँ वो ईमेल आईडी पहले से तो नहीं क्रिएटेड है जो मुझे अभी क्रिएट करना है। तो अब मैं वापस चलता हूँ Google WorkSpace पे और क्लिक करते हैं स्टार्ट फ्री ट्रायल पे। नेक्स्ट स्क्रीन पे आपको अपने बिजनेस का नाम देना है, कितने एम्प्लॉयज हैं वो सेलेक्ट करना है एंड कंट्री को सेलेक्ट करना है, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब यहाँ आपको अपना खुद का जो कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है वो देना है, जैसे फर्स्ट नेम हो गया, लास्ट नेम हो गया and current working email ID और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे पूछा जाएगा कि, अ, क्या आपके पास डोमेन है, तो अगर हाँ तो yes I have one that I can use, और अगर नहीं तो नो I need one. मेरे पास है तो मैंने येस किया। अब ये आपसे आपका बिजनेस डोमेन नेम पूछेगा, मतलब कि आपके बिजनेस का जो वेबसाइट है वो यहाँ पे लिखना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। Google आपसे एक बार और पूछेगा कि आप इसी डोमेन से अकाउंट सेटअप करना चाहते हैं, अगर हाँ तो नेक्स्ट पे क्लिक करें। नाउ business email ID बनाने के लिए आपसे पूछेगा कि यूजर नेम क्या होगा, जैसे sales, info, admin, HR manager etcetera, जो कि आपके डोमेन के साथ होगा। फॉर एग्जांपल जो मैंने बनाया है वो है info at the rate technopuraan dot in. Info हमारा यूजर नेम है, Techno Puraan डॉट इन वेबसाइट है, ठीक है। उसके बाद आपको एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड देना है। उसके बाद हमको जो है क्लिक करना है I am not robot puzzle को सॉल्व करना है and click agree and continue. Hope यहां तक आपको कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। अभी आपको Google WorkSpace का जो अकाउंट है वो क्रिएट हो चुका है। सो अब क्लिक करते हैं गो टू सेटअप पे, ठीक है। Welcome to the admin console का मैसेज आएगा, आपको जो है नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब आपको अपने डोमेन को वेरीफाई करना है, so click on verify. Google आपको चार ऑप्शन देगा आपके डोमेन को वेरीफाई करने के लिए। पहला टीएक्सटी रिकॉर्ड बनाना है, दूसरा सी नेम रिकॉर्ड बनाना है, तीसरा मेटा टैग जो है वो ऐड करना है एंड चौथा upload and H T M L file, ठीक है। तो टीएक्सटी और सी नेम जो है वो आपके डोमेन प्रोवाइडर पे लॉगिन करके डीएनएस मैनेजमेंट में मिल जाएगा। मेटा टैग अगर आप जो है वेबसाइट को एडिट कर सकते हैं, मतलब वेबसाइट का जो होम पेज है उसको अगर आप एडिट कर सकते हो तो आपको कोड मिलेगा, वो उस कोड को जो है उस वेबसाइट का जो होम पेज है उस पर उसको लिखना है, ठीक है। एंड फोर्थ है जिसमें Google के तरफ से एक फाइल मिलेगा, अपने होस्टिंग फाइल के साथ उसको जो है अपलोड करना है। जहां पे आपका होस्टिंग फाइल रखा हुआ है वहां पे उसको अपलोड करना है। फॉर एग्जांपल मतलब कि पब्लिक एचटीएमएल जो फोल्डर है उसके अंदर इसको अपलोड करना है। और ये करने के लिए आपको जो है होस्टिंग जहां खरीदा है, मतलब होस्टिंग जहां से आपने खरीदा है उसका आईडी और पासवर्ड होना चाहिए ताकि आप अपलोड कर सको। तो मेरे हिसाब से फोर्थ वाला ऑप्शन सबसे इजी है और बहुत ही फास्ट तरीके से जो वेरिफिकेशन होता है और हम इसी को इस्तेमाल करेंगे। बाय डिफॉल्ट टीएक्सटी वेरिफिकेशन होता है, तो हम और स्विच वेरिफिकेशन मेथड पे क्लिक करके वेरिफिकेशन मेथड को चेंज करके अपलोड वाला सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। Now HTML verification file को डाउनलोड करेंगे। So let's see this file and continue पे क्लिक करेंगे। अब अपने वेबसाइट के सी पैनल में जाएंगे और फाइल मैनेजर पे क्लिक करेंगे। Now search for public HTML and just upload the provided file, ठीक है। अब वापस Google domain verification page पे जाएंगे और verify my domain पे क्लिक करेंगे। अगर आपको चेक करना है कि क्या जो फाइल मैंने अपलोड किया था वो अपलोड हुआ है कि नहीं, तो वेरिफिकेशन पेज पे ही ऊपर का जो पहला लिंक जो आपको दिखा रहा है उस पर आप क्लिक करना। सो थोड़ा सा टाइम लगेगा verification about half minute and verified का मैसेज आ जाएगा। अब हमको Gmail एक्टिवेट करना है। अगर आपको और यूजर ऐड करना है तो क्रिएट न्यू यूजर पे क्लिक कर सकते हैं या फिर आप बाद में भी यूजर क्रिएट कर सकते हैं। चलते हैं, सबसे पहले Gmail एक्टिवेट करते हैं। So click activate, select both option and click continue. Next screen पे एक्सप्लेन किया गया है पूरा डिटेल्स में कि कैसे क्या करना है। तो सबसे पहले आपको जो है आपका साइट जहां से होस्ट हो रहा है वहां लॉगिन करना है and search MX record, delete previous MX record and add new one provided by the Google. If MX records नहीं दिख रहा तो गो फॉर जोन एडिटर। एक नोट है यहाँ पे, थोड़ा सा इसको समझने की जरूरत है। क्या होता है कि लोग यहाँ पे कंफ्यूज्ड हो जाते हैं कि अगर डोमेन कहीं और से खरीदा है या होस्टिंग कहीं और से, तो एमएक्स रिकॉर्ड को कहाँ ऐड करना है। Very simple, go to your hosting site. अगर hosting and domain provider same है तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आपका एमएक्स रिकॉर्ड वही डीएनएस मैनेजमेंट में ही दिख जाएगा। Now adding all MX server record provided by Google, just click activate Gmail. So that's it. अगर आपको कहीं कोई दिक्कत हो रही है, कोई परेशानी है तो कमेंट में जरूर लिखें। होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।